प्रशान जी ने एक विशय को इस मन्ज से कहा था कि कॉम्मिनिकेशन कैसे आप करते हैं कॉम्मिनिकेशन के मामले में अगर हमें जानना चाहूं इस मूद सवागार से कि आप सभी लोग काफी बिद्वान लोग हैं पड़े लिखे छेतर से आते हैं और यह जार्खन में आपको इस जार्खन को विकास करने का जिम्मा मिला है राजनेता आते रहेंगे जाते रहेंगे यह अलग विवस्ता है लिए आप continuous जर्णी में है जार्खन जैसे परदेश में जार्खन का जो जोग्राफिकल बनावट है यहां के लोगों का रहें सहें यहां के लोगों का सब्यता संस्कृती इन सब को आप जानते हैं और मुझे लगता है अगर इस राज मेरा सला भी है आप लोगों से आगरा भी होगा कि communication अगर आपका राज के लोगों के साथ नहीं है तो कोई भी योजना कभी सफल नहीं हो से और communication के लिए अगर कोई translator आ जाए या middleman आ जाए तब तो चीजें एक दूसरी दिसार में जाएगी आप सब लोग को मालू है यहां पर गिविन भासाओं को बोलने वाला यह राज है हमारे इस राज में हो, मुंडा, संथाली, कुड़ुक, खोठा, भोचपूरी, मगी कई तरीकी के भासा बोला याते है मुझे लगता है यहां के कुछ भासाओं की जानकारी यहां के पदादी कारियों को निस्चित रूप से होनी जह क्या आप लोगों को यहां कोई संथाली कोई बोलने वाले पदादी कारी हैं अगर कोई जानते हों तो आप हाथ खड़ा कर सकते हैं मुझे लगता है कि जारकन सर्विस कमिशन तो है पीछे जो बैटे हैं वो स्टेर सर्विस कमिशन के पदादी कारी है मैं उदर से तो खेर ये लोग कुछ बोल भी लेंगे लेकिन आगे के पंक्ति से आप लोग किसी ने हो के बारे में कोई जानता हो मुंडारी के बारे में जानता हो कोई पुलिस पदादी कारी के तरफ से भी अगर कोई ऐसे हो डेफों के तरफ से जो जंगलों में रहने वारे लोग यहां अधिकतर आधिवासी समुधाय की लोग जंगलों में हैं चले बहुत इतना भी सुनकर अच्छा लगा कि प्रेक्टिस में थे तो मैं जानता था लेकिन अभी भूल गया लेकिन कोई भी आपको ये बहुत जरूरी है कि आप जब तक अस्थानिय भासा को नहीं अपनाएंगे तो चीजें आप चाहकर आगे नहीं बड़ा पाएंगे अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना न भूले